Hello students, welcome back to teaching booth. तो बेटा आज की क्लास में हम कवर करने वाले हैं अपनी exercise 5.3 complex number की, ठीक। लास्ट क्लास में हमने exercise 5.3 का इंट्रोडक्शन कवर किया, ठीक। वहां हमने समझा कि भाई कॉम्प्लेक्स क्वाड्रेटिक इक्वेशंस क्या होती हैं, ठीक है। कॉम्प्लेक्स क्वाड्रेटिक इक्वेशंस को सोल्व करने के मेथड कौन-कौन से होते हैं वो हमने पढ़े। तीन मेथड हमने समझे, कंप्लीटिंग स्क्वायर, क्वाड्रेटिक फार्मूला और ग्राफिकल मेथड। ये हमने मेथड समझे कि भाई इससे हम कैसे कॉम्प्लेक्स क्वाड्रेटिक इक्वेशन को हम सोल्व कर सकते हैं, ठीक। आज की क्लास में हम exercise 5.3 बेटा कवर करेंगे, सभी क्वेश्चन इसके कवर करेंगे। बिल्कुल बेटा सिंपल सी एक्सरसाइज है, बिल्कुल सिंपल सी, एकदम मरे हुए क्वेश्चन है, एकदम बिल्कुल भी जान नहीं है बेटा एक्सरसाइज में, ठीक। अब देखो इसका पहला क्वेश्चन ये कह रहा है भाई solve each of the following equations. ये इक्वेशन दी गई है, मैंने आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या समझाई थी? क्वाड्रेटिक इक्वेशन वो इक्वेशन जिसमें वेरिएबल की हाईएस्ट पावर 2 हो, ठीक है ना, उस इक्वेशन को हम क्या बोलेंगे? क्वाड्रेटिक इक्वेशन बोलेंगे, ठीक है ना। इस केस में अगर आप देखो x की पावर क्या है, 2 है, तो ये क्या हुई हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन हुई। क्लियर? हाँ जी सर, एकदम क्लियर। उसके बाद अगर मैं यहाँ पे चर्चा करूं बेटा, यहाँ पे तो यहाँ पे बात कर रहे हैं सोल्व करो, सोल्व करो। अब मुझे बताओ सोल्व से आप क्या समझते हो? अगर मैं बोलूँ इक्वेशन सोल्व करो तो इससे आप क्या समझोगे? सर इससे हम ये समझेंगे कि यहाँ पे हमें x की वैल्यू निकालनी है, x की वैल्यू यहाँ पे हमें फाइंड करनी है बेटा, बिल्कुल सही। तो यहाँ पे क्या करना है आपको, x की सिर्फ यहाँ पे वैल्यू निकालनी है। तो सर वो तीन मेथड जो आपने समझाए थे, कौन सा मेथड लगाना है? तो बेटा आपके सिलेबस में सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे क्वाड्रेटिक फॉर्मूला है जो आपको अप्लाई करना है। जहां जहां पे भी अप्लाई होगा वहां वहां पे आपको क्वाड्रेटिक फॉर्मूला ही अप्लाई करना है। कंप्लीटिंग स्क्वायर और ग्राफिकल मेथड आपके सिलेबस में नहीं है, लास्ट क्लास में मैंने आपको क्लियर किया था, ठीक ठीक है जी। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, और ये कॉम्प्लेक्स क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होती है बेटा वो भी आपको समझ में आएगा और मैंने ऑलरेडी आपको बताया भी हुआ है, ठीक ठीक है जी। तो ये क्या है मेरे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन मुझे गिवन है। क्या गिवन है बेटा? यहाँ पे मुझे गिवन है यहाँ पे x square plus three equal to zero, ठीक। अब यहाँ पे हम कहते हैं x की हमें वैल्यू निकालनी है, 3 को बेटा इस साइड ले जाओ, ठीक ठीक है जी। अब आप इसको क्या लिख सकते हो, अंडर रूट में माइनस थ्री, अंडर रूट के बाहर बेटा प्लस और माइनस दोनों के साइन आएंगे बेटा, ये लगाना नहीं भूलना, ठीक है ना। अभी आपको मैं ये समझाऊंगा अभी। अब आप समझो नॉर्मली क्या है, टेंथ क्लास तक आपने क्या समझा था, x की जब आप वैल्यू निकालते तो वहां पे आपके पास रियल वैल्यूज आती थी, बट इस चैप्टर में जब आप x की वैल्यू निकालोगे तो क्या होगा, अंडर रूट में आपको क्या हुआ, माइनस थ्री मिला, मीन्स ये एक रियल वैल्यू नहीं है, ये क्या है, एक इमेजिनरी वैल्यू है।
ठीक है। तो ऐसी इक्वेशंस जिसमें x की वैल्यूज क्या निकले, इमेजिनरी वैल्यूज निकले, उन इक्वेशंस को हम क्या बोल देते हैं, कॉम्प्लेक्स क्वाड्रेटिक इक्वेशंस बोल देते हैं, ठीक है ना। जिनके रूट, कहने का मतलब जो x की वैल्यूज निकलती हैं उसको हम रूट भी बोलते हैं, जिनके रूट क्या होते हैं, इमेजिनरी होते हैं, इमेजिनरी रूट्स होते हैं, उनको हम बोलते हैं कॉम्प्लेक्स क्वाड्रेटिक इक्वेशन। क्लियर हुआ? हाँ जी। तो यहाँ पे आपको क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगाने की भी नीड नहीं है, क्योंकि डायरेक्टली बिना फॉर्मूले के ही ये सोल्व हो जाएगा, ठीक। ठीक है सर, एकदम क्लियर हो गया। अब मुझे आप एक बात बताओ बेटा, एक बात मुझे बताओ, अब मैं इसको सोल्व कैसे कर सकता हूँ? इसको लिख सकता हूँ माइनस वन मल्टीप्लाई थ्री, ठीक है ना। पहले क्वेश्चन में थोड़ा हम टाइम लगाएंगे। माइनस वन, ठीक है, मैंने आपको क्या समझाया था कि भाई जो हमारा आयोटा स्क्वायर होता है वो क्या होता है, माइनस वन होता है, ठीक। तो माइनस वन की जगह मैं यहाँ पे आयोटा स्क्वायर लिख सकता हूँ, बिल्कुल सर, ये तो हमने बहुत पुरानी बातें हो चुकी हैं, तो अच्छे से पढ़ा हुआ है, ठीक। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं आयोटा स्क्वायर मल्टीप्लाई थ्री, ठीक। बेटा आयोटा स्क्वायर है, इसको अंडर रूट से बाहर ले आओ, थ्री जो है वो अंडर रूट में ही रहेगा, ठीक है ना, थ्री तो अंडर रूट में ही रहेगा, और यहाँ पे आयोटा को हम बाहर ले आते हैं। तो x की मेरे पास यहाँ पे दो वैल्यूज आ गई, प्लस, ठीक है, और minus under root three iota. Clear. अब एक बार ये चेक करो, हमने अंडर रूट के बाहर प्लस और माइनस का साइन तो लगाया, चेक करो ये वैल्यूज जो x की दो वैल्यूज निकल रही हैं वो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करनी चाहिए, means L H S equal to R H S आना चाहिए, ठीक है। थोड़ा सा बेटा पहले क्वेश्चन में तसल्ली से करेंगे, ठीक है, तसल्ली से करेंगे ताकि चीजें आपको क्लियर हो जाए। पहले हम पॉजिटिव की बात करते हैं, ठीक है ना, एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पे क्या है three under root three iota, ये पुट करो और चेक करो बेटा यहाँ पे हमारे पास जो वैल्यूज निकल के आई एक्स की, ठीक आई है कि नहीं आई, यहाँ पे स्क्वायर हो गया, ठीक है। तो आपके पास क्या है three iota square plus three equal to zero, ठीक। यहाँ पे क्या है minus three plus three equal to zero, iota square क्या होता है बेटा माइनस वन होता है, जब आप थ्री से मल्टीप्लाई करोगे माइनस वन को तो माइनस थ्री ही आपके पास आ जाएगा, तो यहाँ पे zero equal to zero, L H S equal to R H S. तो पॉजिटिव वाली वैल्यू तो हमारी ठीक है, एक बार नेगेटिव वाली भी चेक कर लेते हैं, ठीक है ना, ये भी चेक कर लेते हैं कि हमारे पास यहाँ पे क्या L H S equal to R H S आएगा, चेक कर लो बेटा एक बार यहाँ पे, ठीक। Minus under root three iota multiply minus under root three iota plus three equal to zero, ठीक है। अब आप इसको मल्टीप्लाई जब करोगे तो बेटा माइनस का साइन तो यहाँ से हट जाएगा, ठीक है, मल्टीप्लाई में, ठीक है। तो मेरे पास क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा three iota square plus three equal to zero, iota square minus one होता है, तो मेरे पास क्या बचेगा minus three plus three equal to zero. ओहो सर ये भी सेटिस्फाई हो गया, L H S equal to R H S, it means x की क्या है यहाँ पे दो वैल्यूज होंगी, तो अंडर रूट से बाहर हमेशा आपको प्लस माइनस लगाना है, ठीक है ना। तो लास्ट क्लास में भी अच्छे से मैंने इसकी चर्चा करी थी, क्लियर हुआ। अब फटाफट बेटा ये क्वेश्चन हम करेंगे, कुछ भी नहीं है क्वेश्चंस में, ठीक है। नोट करो इसे, नोट करो जल्दी, सर नोट कर लिया, वेरी गुड बेटा, वेरी गुड, ठीक। अब हम देखते हैं अपने यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू, ठीक, क्वेश्चन टू देखते हैं। अब इसको हम करेंगे बेटा दूसरे पेन से, ठीक। अब यहाँ पे देखो ये क्या है, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। पहले क्वाड्रेटिक इक्वेशन की एक जनरल फॉर्म क्या होती है पहले वो लिख लेते हैं, ठीक, वो लिख लेते हैं। क्या होती है, A x square plus b x plus c equal to zero, ये होती है, ठीक है, जनरल फॉर्म। तो बेटा ये वाला जो क्वेश्चन है आपका सोल्व होगा क्वाड्रेटिक फॉर्मूले से, ठीक है, क्वाड्रेटिक फॉर्मूले से सोल्व होगा। अब मुझे इस केस में बताओ कंपेयर करके ए क्या है सर, इस केस में ए हमारे पास क्या है, टू है, और इस केस में बी क्या है हमारे पास वन है, और सी क्या है, सी भी मेरे इस केस में वन है, ठीक है। क्वाड्रेटिक फॉर्मूला मैंने आपको क्या बताया था बेटा, टेंथ क्लास से आप पढ़ते आ रहे हो, जल्दी बताओ। यहाँ पे क्या है सर, यहाँ आएगा माइनस बी प्लस माइनस, बेटा अंडर रूट में जल्दी बताओ बेटा, मैं तो भूल गया, जल्दी बताओ sir, b square minus four A c लिख दो। वेरी गुड बेटा, आपने मुझे याद दिला दिया, मैं तो फॉर्मूला ही भूल गया था, ठीक। यहाँ पे आ गया। अब यहाँ बताओ क्या करना है, यहाँ पे फटाफट वैल्यू पुट कर दो, ठीक। माइनस बी, यहाँ पे क्या माइनस वन आ गया, प्लस माइनस अंडर रूट में बी स्क्वायर बेटा क्या आएगा, वन स्क्वायर, वन का स्क्वायर माइनस फोर मल्टीप्लाई, यहाँ पे क्या आ गया टू मल्टीप्लाई सी क्या है वन है, ठीक, divided by two a, two multiply two क्या आ गया फोर आ गया, ठीक, ठीक है। तो बेटा ये वन है, ये वन है, इसका ध्यान रखना, ये क्या है यहाँ पे वन है, अरे यहाँ से मिट क्यों नहीं रहा, चलो कोई बात नहीं, छोड़ो इसे, ठीक है। तो ये वन है, इसका ध्यान रखना, ये सेवन आपको कभी लगे ये सेवन है, ठीक। तो क्या आ गया यहाँ पे मेरे पास, यहाँ पे आ जाएगा अंडर रूट में क्या आ गया वन, और यहाँ पे माइनस सेवन, ठीक है, और यहाँ पे आ गया फोर, ठीक, ठीक है जी। तो यहाँ पे मेरे पास क्या आ गया, अब यहाँ पे अंडर रूट में माइनस सेवन को मैं क्या लिख सकता हूँ, हमने अभी पीछे देखा था कि भाई अगर मेरे पास अंडर रूट में माइनस थ्री आ रहा है तो मैं इसको क्या लिख सकता था, अंडर रूट में थ्री आयोटा, हाँ जी ये लिख सकते थे हमने देखा। तो बेटा अगर ये आ गया तो यहाँ पे अंडर रूट में सेवन आयोटा मैं लिख सकता हूँ, बिल्कुल सर आप ये लिख सकते हो। तो x की क्या होगा बेटा, x की यहाँ पे भी मेरे पास दो वैल्यूज आ गई, ठीक है ना, प्लस माइनस यहाँ पे साइन आएगा अंडर रूट में सेवन आयोटा। क्लियर हुआ? हाँ जी सर क्लियर हुआ। तो क्वेश्चन कैसे लग रहे हैं, बहुत ही simple, very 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 simple, ठीक। नोट करो बेटा इसे, जल्दी नोट करो, ठीक है सर, नोट कर लिया, वेरी गुड बेटा। अब ये देखो क्वेश्चन, ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। ये भी बेटा हम एक अलग पेन से करेंगे, ठीक है। इतने सिंपल क्वेश्चन है कि हमें अलग अलग पेन से करने हैं ताकि हमारा इंटरेस्ट बना रहे, क्योंकि क्वेश्चन में ऐसा कुछ भी नहीं है कि हमारा इंटरेस्ट बने, इतने सिंपल क्वेश्चन है, ठीक। तो यहाँ पे बताओ ए क्या है, ए हमारे पास वन होगा, बी हमारे पास थ्री होगा और सी हमारे पास यहाँ पे नाइन होगा, ठीक। Quadratic formula, quadratic formula sir, quadratic formula यहाँ पे क्या है, minus b plus minus under root में b square minus four a c divided by two a, two a, ठीक। बी क्या है, माइनस थ्री है, ठीक है, प्लस माइनस अंडर रूट में क्या आएगा बेटा, बी स्क्वायर बोले तो three square minus four A क्या है, वन है, सी क्या है बेटा यहाँ पे नाइन है, ठीक, नाइन है, और यहाँ पे मेरे पास क्या है ए वन है, तो नीचे मेरे पास यहाँ पे टू आ जाएगा, ठीक ठीक, माइनस थ्री प्लस माइनस यहाँ पे क्या आ गया थ्री थ्री जा नाइन और चार नाइन छत्तीस और डिवाइडेड बाय बेटा टू, ठीक। तो मेरे पास यहाँ पे क्या आ गया, मेरे पास यहाँ पे आ गया, ठीक है, छत्तीस में से बेटा नौ गए, ठीक है ना, माइनस सत्ताईस बचेगा, ठीक है, डिवाइडेड बाय यहाँ पे टू आ जाएगा, ठीक। यहाँ तक क्लियर? हाँ जी सर, यहाँ तक एकदम क्लियर हो गया, ठीक। आप पहले मुझे ये बताओ यहाँ पे इसको आप क्या लिख सकते हो, यहाँ पे हम लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं अंडर रूट में ट्वेंटी सेवन आयोटा, ठीक, ये लिख सकते हैं। हाँ जी सर बिल्कुल लिख सकते हैं। अभी हमने समझा कि भाई अंडर रूट में माइनस थ्री है तो क्या लिखेंगे, अंडर रूट में थ्री आयोटा, अंडर रूट में माइनस सेवन है तो अंडर रूट सेवन आयोटा। वैसे बेटा अंडर रूट में माइनस ट्वेंटी सेवन है तो अंडर रूट ट्वेंटी सेवन आयोटा हम यहाँ पे इस तरीके से लिखेंगे, ठीक। अब इसको भी बेटा हम लिख सकते हैं। अब इसको कैसे ट्वेंटी सेवन कैसे आता है, थ्री मल्टीप्लाई थ्री मल्टीप्लाई थ्री आता है, हाँ जी, तो हमारे पास सत्ताईस आ गया, ठीक है जी। अब अंडर रूट में इस तरीके से मैं लिख सकता हूँ थ्री स्क्वायर मल्टीप्लाई थ्री, हाँ जी, तो बेटा इस थ्री को मैं बाहर निकाल सकता हूँ अंडर रूट से, तो मेरे पास ऐसे आ जाएगा थ्री अंडर रूट थ्री, ठीक है ना। तो मैं ये लिख सकता हूँ यहाँ पे, बिल्कुल सर आप क्यों नहीं लिख सकते, ये तो सिंपल सिंपल सी चीज़ें हैं। थ्री अंडर रूट में थ्री आयोटा डिवाइडेड बाय टू, ठीक। तो ये हमने यहाँ पे इसको सोल्व करा। तो बेटा ये भी बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था, इसे भी आप नोट करो जल्दी। आगे चलते हैं, जल्दी बेटा इसको नोट करो। ठीक है सर, नोट कर लिया, ठीक है बेटा। अब आगे चलते हैं। ये क्वेश्चन देखो बेटा, फोर्थ क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन कैसा है एक बार इसको भी देख लेते हैं, ठीक है ना। इसको बेटा हम दूसरे पेन से करेंगे, ठीक, इस वाले पेन से करते हैं इसको। तो यहाँ पे मुझे आप बताओ ए क्या है, फटाफट ये लिख लिया करो। ए है इस केस में मेरा माइनस वन, माइनस वन क्या है, माइनस वन है, ठीक, माइनस वन। बी क्या है, वन है, और सी क्या है बेटा, माइनस टू है, ठीक, ठीक है जी। तो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला क्या था आपका, क्वाड्रेटिक फॉर्मूले की अगर हम यहाँ पे बात करें बेटा, इतनी बार लिखेंगे कि आपको याद ही हो जाएगा, ठीक है ना। B square minus four A C divided by क्या आया, टू ए आया, ठीक है, डिवाइडेड बाय टू ए, ठीक, divided by two A. Minus B बोले तो बेटा यहाँ पे क्या आ गया, minus one plus minus under root में माइनस वन का स्क्वायर माइनस फोर, बेटा वन क्या है, ए क्या है माइनस वन, और सी क्या है यहाँ पे माइनस टू है, माइनस टू है, डिवाइडेड बाय माइनस टू आ गया, ठीक है ना, माइनस टू आ गया। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस वन प्लस माइनस प्लस माइनस यहाँ पे क्या आ जाएगा वन, और यहाँ पे क्या आएगा चार दूनी आठ, ठीक है बेटा, तो यहाँ पे मेरे पास माइनस आठ आ जाएगा, डिवाइडेड बाय माइनस टू आ जाएगा, ठीक, ठीक है जी। और यहाँ पे क्या आ गया माइनस वन प्लस माइनस, मेरे पास यहाँ पे क्या आ गया अंडर रूट में minus seven divided by minus two मेरे पास यहाँ पे आ गया। यहाँ तक क्लियर? हाँ जी सर, यहाँ तक एकदम क्लियर। अब क्या आ जाएगा बेटा प्लस माइनस, इसको आप क्या लिख सकते हो अंडर रूट में seven iota divided by minus two, ठीक है। तो बिल्कुल ये भी बेटा सिंपल सा क्वेश्चन था, इसको भी नोट करो बेटा, फिर अपना नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। ठीक है सर, नोट कर लिया, वेरी गुड बेटा, वेरी गुड। आगे चलते हैं फिफ्थ क्वेश्चन। बेटा क्वेश्चंस में तो कुछ भी नहीं है, मैं कह रहा हूँ ना बिल्कुल भी इनमें प्राण ही नहीं है क्वेश्चंस में, ठीक। अब हम करते हैं, चलो इस वाले क्वेश्चन को भी सोल्व, ठीक। तो ए बताओ क्या है, ए सर इस केस में वन है, बी इस केस में थ्री हो जाएगा और सी इस केस में फाइव हो जाएगा, ठीक है ना। क्वाड्रेटिक फॉर्मूले की अगर हम बात करें minus b plus minus b square minus four a c divided by two a, ठीक। माइनस बी बोले तो बेटा minus three plus minus under root में थ्री का square minus four multiply one multiply बेटा फाइव, ठीक, ठीक है जी, डिवाइडेड बाय टू ए बोले तो बेटा टू ही आएगा यहाँ पे, तो minus three plus minus under root में थ्री थ्री जा नाइन, ठीक है ना, पाँच चौके बेटा बीस, ठीक, यहाँ पे आ गया टू, और अब क्या है हमारे पास minus three plus minus under root में क्या आ जाएगा बेटा यहाँ पे माइनस इलेवन आ जाएगा और डिवाइडेड बाय टू आ गया, माइनस थ्री प्लस माइनस, इसको हम क्या लिख सकते हैं under root eleven iota divided by two, ठीक, ये भी हो गया। अरे सर बड़े ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन है बेटा, बिल्कुल नोट करो इसे, ये सब तो आपका होमवर्क होना चाहिए था, जल्दी बेटा इसे भी नोट करो। ठीक है सर, नोट कर लिया, ठीक है जी। अब आ जाओ बेटा सिक्स्थ क्वेश्चन पे, सिक्स्थ क्वेश्चन देखते हैं क्या है, ठीक है, सिक्स्थ क्वेश्चन देखते हैं, इसको सोल्व करते हैं। तो ए बताओ क्या है, ए सर वन है, बी क्या है माइनस वन है और सी क्या है टू है, ठीक। और यहाँ पे क्वाड्रेटिक फॉर्मूला बेटा फटाफट यहाँ पे लगा दो, b square minus four a c divided by two a minus b, तो बेटा माइनस का साइन ऑलरेडी उसके आगे लगा हुआ है तो ये प्लस का वन हो जाएगा, प्लस माइनस बी स्क्वायर बोले तो माइनस वन का स्क्वायर माइनस फोर, ए क्या है वन है, सी क्या है टू है, ठीक, डिवाइडेड बाय टू ए बोले तो यहाँ पे टू आएगा, ठीक, वन प्लस माइनस वन, ठीक है ना, और यहाँ पे चार दूनी आठ डिवाइडेड बाय टू। अरे सर इस क्वेश्चन में तो कुछ भी नहीं था, ये क्वेश्चन तो वेरी वेरी सिंपल है, वेरी वेरी सिंपल, ठीक। तो यहाँ पे क्या आ गया मेरे पास, under root seven iota by में टू, ठीक। तो बेटा ये भी एक सिंपल सा क्वेश्चन था, इसको भी जल्दी नोट करो, जल्दी जल्दी बेटा हाथ चलाओ, जल्दी जल्दी नोट करो इसे, ठीक। कर लिया नोट? हाँ जी सर नोट कर लिया, वेरी गुड। अब देखते हैं बेटा अपना सेवंथ क्वेश्चन, ठीक है, सेवंथ क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है जी। सेवंथ क्वेश्चन भी एक बार देख लेते हैं, इसमें क्या है, सेवंथ क्वेश्चन में क्या है, सेवंथ क्वेश्चन में यहाँ पे क्या है, ए क्या है सर, ए है यहाँ पे रूट टू, ठीक, और यहाँ पे बी क्या है, वन है, और सी क्या है, ये भी क्या है, रूट टू है, ठीक है ना। अब यहाँ पे एक्स बताओ भैया क्या है, minus b plus minus under root में b square minus four a c divided by क्या आएगा, टू ए आएगा, ठीक, ठीक है। बताओ भैया यहाँ पे minus one plus minus under root में b square minus four a c, ठीक है, क्या आ गया बेटा, वन का यहाँ पे स्क्वायर आ जाएगा, माइनस फोर मल्टीप्लाई ए क्या है, रूट टू, सी क्या है, सी भी यहाँ पे रूट टू हमें यहाँ पे दिया गया है, ठीक, ठीक है जी। और यहाँ पे ए क्या आ गया, यहाँ पे टू रूट टू, ठीक है ना, टू रूट टू यहाँ पे आ गया हमारे पास। अब बेटा इसको सोल्व करो, हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, ठीक है ना, टू, और यहाँ पे भी क्या आ गया, चार दूनी आठ, ठीक, और यहाँ पे भी टू रूट टू, अरे सर ये तो और भी सिंपल है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ गया, root minus seven two root two, ठीक, तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, प्लस माइनस रूट सेवन। अब आप देखो जब हमने कंसेप्ट समझे थे तो कितने बेहतरीन समझे थे, और क्वेश्चन देखो बेटा, क्वेश्चन का लेवल कितना गिरा हुआ दिया गया है, ठीक है ना। तो कंसेप्ट अगर आप अच्छे से समझ लोगे तो बेटा आपको एक्सरसाइज हमेशा सिंपल लगेगी, ठीक, क्योंकि मेरा जो कंसेप्ट समझाने का तरीका होता है, अगर आपका 100% सिलेबस है तो बेटा मैं 110% कवरेज करता हूँ, आपको चीजें ईजी लगे, ठीक। नोट करो इसको जल्दी जल्दी बेटा, इसको नोट करो, फिर आगे चलते हैं। सर नोट कर लिया, वेरी गुड बेटा, वेरी गुड। अब बेटा अपना एट्थ क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है ना, एट्थ क्वेश्चन देखते हैं, इसमें क्या, ठीक है सर एट्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। अब जल्दी बताओ बेटा, ए क्या है, ए है यहाँ पे रूट थ्री, ठीक है ना, बी क्या है यहाँ पे माइनस रूट टू, माइनस रूट टू और सी क्या है यहाँ पे? थ्री रूट थ्री है सी, ठीक ठीक। अब आप मुझे बताओ यहाँ पे क्वाड्रेटिक फॉर्मूला क्या है आपका? X is equal to minus b plus minus under root में क्या है? B square minus four a c, ठीक, डिवाइडेड बाय क्या है? टू ए है, ठीक। अब बताओ माइनस बी की अगर मैं बात करूं तो बेटा यहाँ पे ऑलरेडी माइनस का साइन है तो पॉजिटिव का रूट टू आ जाएगा, प्लस माइनस बी स्क्वायर की अगर बात करें तो माइनस रूट टू का square minus four multiply a क्या है? ए रूट थ्री है, ठीक है जी, ए रूट थ्री है, और सी क्या है? सी भी थ्री रूट थ्री है, मल्टीप्लाई थ्री रूट थ्री यहाँ पे आ जाएगा, ठीक। और यहाँ पे क्या आ जाएगा? ए क्या है यहाँ पे? ए है रूट थ्री, ठीक ठीक। इसको भी बेटा सोल्व करके देखो आपके पास क्या आता है, ठीक है ना, इसको भी सोल्व करके देखो फटाफट। यहाँ पे आपके पास आ जाएगा टू, ठीक है, और जब बेटा इसको इसको मल्टीप्लाई करूंगा तो थ्री आ जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन और चार नाइन छत्तीस, तो क्या आ गया? माइनस थर्टी सिक्स मेरे पास यहाँ पे आ गया, ठीक ठीक है जी। और यहाँ पे टू रूट थ्री आ गया, ठीक ठीक। तो यहाँ पे मेरे पास क्या आ जाएगा? अब यहाँ पे थर्टी फोर आ जाएगा, माइनस थर्टी फोर आ गया, ठीक। और यहाँ पे आ गया मेरे पास टू रूट थ्री आ गया, ठीक। और यहाँ पे x की वैल्यू क्या निकल जाएगी? X की वैल्यू क्या निकल जाएगी? यहाँ पे आ जाएगा आपके पास अंडर रूट में thirty four iota divided by two root three, ठीक। सिंपल सा एकदम। कॉपी करो बेटा इसको, देख रहे हो तो कितना टफ होगा सॉल्यूशन, देखो बेटा कितना सिंपल सा है इसका, ठीक ठीक है सर, कॉपी कर लेते हैं फटाफट बेटा, कॉपी करो इसको जल्दी से, जल्दी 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 कॉपी करो, ठीक है सर, कॉपी कर लिया, वेरी गुड बेटा, ठीक। अब हम देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर नाइन, ठीक, क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, इसमें देखते हैं क्या है। सबसे पहले इसमें क्या करना है, इसको थोड़ा सा गुड क्वेश्चन, मतलब कुछ खास नहीं है इसमें, ठीक है, गुड गुड लिख देते हैं यहाँ पे, क्या है, गुड गुड क्वेश्चन है, ठीक ठीक है जी। अब एक काम करते हैं, इसको भी सोल्व करना है हमें, तो सबसे पहले आप कैसे करोगे इसका सॉल्यूशन? सबसे पहले आप एक काम करो, इसका हमें यहाँ पे गिवन क्या है पहले लिख लेते हैं, गिवन क्या है हमें यहाँ पे गिवन है x square plus x plus one by में और root two equal to zero, ठीक। एलसीएम ले लो, ठीक है सर, एलसीएम ले लेते हैं इसका। अगर इसका एलसीएम लेगा तो क्या आएगा, रूट टू एक्स स्क्वायर, यहाँ पे आ जाएगा root two x plus one, ठीक, और नीचे क्या आ जाएगा यहाँ पे रूट टू आ जाएगा इक्वल टू जीरो, ठीक ठीक। अब बेटा अब यहाँ पे इसको रूट टू को उड़ा दूँ तो आपके पास क्या बचेगा यहाँ पे two x square plus root two X plus one equal to zero, ठीक है ना, ये वहाँ चला जाएगा, ये अपना ज़ीरो हो गया, ठीक। अब आपके पास ये आपके पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन यहाँ पे आ गई, ठीक। अब ए बताओ मुझे क्या होगा सर, ए इस केस में होगा हमारे पास रूट टू, बी इस केस में होगा हमारे पास रूट टू और सी होगा इस केस में हमारे पास वन, ठीक। ठीक है जी। अब आप मुझे बताओ फटाफट यहाँ पे अपना क्वाड्रेटिक फॉर्मूला क्या था, x minus b plus minus under root में क्या है, b square minus four a c divided by क्या है, टू ए है, ठीक। ठीक है जी। अब बताओ यहाँ पे क्या है, minus b minus root two, ठीक, प्लस माइनस बी स्क्वायर क्या है यहाँ पे, बी स्क्वायर रूट टू का यहाँ पे हमने स्क्वायर किया, ठीक, रूट टू का स्क्वायर किया, माइनस फोर मल्टीप्लाई ए क्या है, रूट टू है, हाँ जी ए रूट टू है, और इस केस में सी क्या है हमारे पास, सी की बात करें तो यहाँ पे वन है, ठीक है, सी की बात करें तो वन है, ठीक, ठीक है जी। टू ए, तो यहाँ पे क्या आ गया आपके पास, two a root two, two root two मेरे पास यहाँ पे आ गया, ठीक। यहाँ तक क्लियर? हाँ सर बिल्कुल एकदम सिंपल था यहाँ तक, ठीक, ठीक है जी। अब आपको क्या करना है बेटा, इसको आगे सोल्व करो, minus root two plus minus plus minus, यहाँ पे क्या आ गया आपके पास, यहाँ पे आपके पास आ गया two minus four root two, ठीक है ना, plus minus four root two आपके पास यहाँ पे आ गया, ठीक, और नीचे आ गया two root two, two root two, ठीक, यहाँ तक क्लियर? हाँ जी सर यहाँ तक क्लियर, ठीक। बस बेटा इसके बाद छोटी सी एक चीज़ है जिसकी वजह से मैंने क्वेश्चन गुड लिखा, वैसे इस क्वेश्चन में भी कुछ खास नहीं है, ठीक है। अब मुझे ये सोल्व करना है, आयोटा की फॉर्म में इसको लेके आना है। हाँ जी सर बिल्कुल लेके ही आना पड़ेगा, ठीक। अगर आप अभी देखो तो ये क्या है, छोटा नंबर है और ये क्या है, एक बड़ा नंबर है, तो अंडर रूट में नेगेटिव की बात हो रही है, मुझे अंडर रूट से नेगेटिव हटाना है। हाँ जी सर नेगेटिव हटाना है, तो अब हम इस केस में क्या करेंगे, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट स्टेप है, ठीक है ना, तो इसको मैं दूसरे पेन से लिखता हूँ, तो यहाँ पे ये एक इंपॉर्टेंट स्टेप है, ठीक। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, प्लस माइनस। अब आप एक काम करो, सबसे पहले सबसे पहले तो आप एक काम करो, माइनस कॉमन ले लो, ठीक है सर माइनस कॉमन ले लिया, माइनस जब कॉमन लिया तो क्या है फोर रूट टू और यहाँ पे क्या आ गया माइनस टू आ गया। हाँ जी सर ये हमारे पास यहाँ पे आ गया, तो माइनस मैंने यहाँ पे कॉमन ले लिया, ठीक। इस माइनस को मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, नीचे भी आएगा बेटा, ये नीचे लिखना ना भूले, तो क्या आएगा नीचे आएगा टू रूट टू आएगा, ठीक, टू और रूट टू आ जाएगा, ठीक, ठीक है जी। अब क्या करेंगे, अब इस केस में हम क्या करेंगे, अब आप एक काम करो, यहाँ पे माइनस वन की जगह आयोटा स्क्वायर लिख सकते हैं। हाँ जी सर बिल्कुल आयोटा स्क्वायर यहाँ पे आप लिख सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप एक काम करो, माइनस वन की जगह आयोटा स्क्वायर लिख दो, ठीक। और यहाँ से आप कुछ और भी कॉमन ले सकते हो। हाँ सर यहाँ से हम टू भी कॉमन ले सकते हैं, ठीक है बेटा, यहाँ से टू भी कॉमन ले लो, ठीक है, टू भी कॉमन ले लो, ठीक है। तो आपके पास यहाँ पे क्या बचा, ब्रैकेट में यहाँ पे आ जाएगा two root two minus one, ठीक है ना, ये आपके पास यहाँ पे आ जाएगा, ठीक। और यहाँ पे आपके पास क्या आ गया, नीचे भी आ गया टू रूट टू आ गया, ठीक। और आप एक काम करो, इन दोनों को, ठीक है ना, इनसे अलग लिख दो। कैसे करोगे, कैसे करोगे बेटा ये आप, ठीक, आयोटा बाहर आ जाएगा, हाँ जी सर आयोटा बाहर आ जाएगा, और रूट टू को भी अलग कर दो, तो आपके पास क्या आ जाएगा, रूट टू मल्टीप्लाई, ठीक है ना, रूट में क्या आ जाएगा, two root two minus one, ठीक है ना, और यहाँ पे क्या आ जाएगा आपके पास, आयोटा बाहर आ गया। यहाँ तक क्लियर? हाँ जी सर यहाँ तक क्लियर, कुछ भी नहीं है, ये तो बहुत ही नॉर्मल सी चीजें हैं, ठीक है ना। अब आप एक काम करो, ऊपर नीचे से बेटा रूट टू कॉमन ले लो, ठीक, रूट टू कॉमन ले लो, ठीक है सर, रूट टू कॉमन ले लेते हैं, रूट टू कॉमन यहाँ पे लेना है हमें, ठीक, ठीक है जी, रूट टू कॉमन लिया, तो यहाँ पे मेरे पास क्या बचा, माइनस वन प्लस माइनस, ठीक है ना, अंडर रूट में क्या आ गया, two root two minus one iota, ठीक, यहाँ पे ये आ गया, ठीक है, यहाँ पे मैंने पूरा कॉमन ले लिया, यहाँ से इसको इस तरीके से आप लिख डालो, ठीक है, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू रूट टू आ जाएगा, ठीक। अब यहाँ से इस रूट से बेटा ये रूट कट गया, हाँ जी सर बिल्कुल ये कट गया, तो मेरे पास बेटा फाइनली क्या बचा, फाइनली अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो मेरे पास क्या बचा, फाइनली इसको बेटा थोड़ा सा मैं छोटा कर रहा हूँ, ठीक, थोड़ा सा मैं इसको छोटा कर देता हूँ ताकि मेरे पास स्पेस बच जाए लिखने का, ठीक, ठीक है सर बिल्कुल। अब मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, अब मैं लिख सकता हूँ माइनस वन प्लस माइनस, ठीक है, अंडर रूट में two root two minus one iota divided by two, ठीक, तो ये आपका इसका सॉल्यूशन होगा, ठीक है। तो ये भी क्या है, सिंपल सा है, बस छोटा सा बेटा यहाँ पे एक ट्रिक लगनी थी इसकी, क्लियर है? हाँ जी सर एकदम क्लियर। इसको भी बेटा नोट करो, नोट करो जल्दी से, फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं हम अपना, जल्दी जल्दी बेटा इसको जल्दी नोट करो, ठीक है सर नोट कर रहे हैं, थोड़ा टाइम तो दो हमें बेटा, बिल्कुल टाइम देंगे आपको नोट करने का, बिल्कुल बेटा बिल्कुल, ठीक है जी सर नोट कर लिया बेटा, वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है। अब देखते हैं बेटा टेंथ क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन, ये भी बेटा वेरी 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 सिंपल है, ठीक है ना, वेरी वेरी सिंपल है, इसमें भी बेटा कुछ नहीं है, ठीक। तो करना क्या है, सबसे पहले करना क्या है, हमें गिवन क्या है बेटा, पहले तो आप वो लिख लो, हमें क्या गिवन है, हमें यहाँ पे गिवन है x square plus x by में root two plus one equal to zero, ठीक है, ये हमें क्या है, ये गिवन है। अब एक काम करो, सबसे पहले इसका एलसीएम ले लो, क्या आ जाएगा, root two x square plus x plus root two ठीक है, डिवाइडेड बाय क्या आ गया, रूट टू आ गया और इक्वल टू ज़ीरो, ठीक। तो बेटा रूट टू इधर ले जाओ तो क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा और हमारे पास क्या बचेगा, root two x square plus x plus root two equal to zero, ठीक। यहाँ तक क्लियर? जी सर, यहाँ तक था ही क्या जो हम कंफ्यूज होंगे। ए क्या आ गया बेटा, रूट टू आ गया, बी क्या आ गया, वन आ गया और सी क्या आ गया, सी रूट टू आ गया, ठीक। अब बेटा यहाँ पे क्वाड्रेटिक फॉर्मूला बताओ, minus b plus minus under root में b square minus four a c divided by two a, ठीक। ठीक है जी, तो बेटा बी क्या है, वन है, तो माइनस वन हो जाएगा, प्लस माइनस अंडर रूट में बी स्क्वायर, बी स्क्वायर बेटा क्या, वन का स्क्वायर माइनस फोर, ए क्या है, ए रूट टू है, ठीक है, और सी क्या है, सी भी रूट टू है, ठीक है, सी भी रूट टू है। अब बताओ बेटा ए यहाँ पे root two, two root two मेरे पास यहाँ पे आ गया, ठीक। अब बेटा करना क्या है, इसको सोल्व कर लो, माइनस वन प्लस माइनस, ठीक, प्लस माइनस क्या आया अब हमारे पास यहाँ पे वन माइनस टू और यहाँ पे आ जाएगा बेटा एट, ठीक, और हमारे पास यहाँ आ गया टू रूट टू, ठीक, टू रूट टू आया, minus one plus minus under root में minus seven divided by two root two, ठीक, ठीक है जी। तो बेटा यहाँ पे आप अंडर रूट ऑफ माइनस सेवन को क्या लिख सकते हो सर, इसको हम लिख सकते हैं root seven iota divided by two root two, ठीक है। तो ये x की वैल्यू हमारे पास निकल गई। तो बेटा ये क्या था, very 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 simple question, ठीक है। तो पूरी एक्सरसाइज ही बेटा बहुत ही सिंपल थी, ठीक है। तो इसको भी बेटा आप नोट करो, नोट करो बेटा, यहाँ पे आपकी एक्सरसाइज कवर हुई, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में बेटा अब हम करेंगे अपनी मिसलिनियस एक्सरसाइज कवर, ठीक।